हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel air force navy study पर। देखिए, सभी कैंडिडेट्स जिन बच्चों ने ऑनलाइन फॉर्म फिल कर दिया है और जिनकी हिज परसेंटेज है वो कैंडिडेट्स थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, और इसके साथ ही जिनकी कम परसेंटेज है उनको भी ध्यान रखना है कि इंडियन navy ने यहाँ पर एग्जाम सेंटर से संबंधित कई बच्चों ने डाउट पूछे थे कि सर हमारा जो एग्जाम सेंटर है वो इंडियन navy ने फिल नहीं करवाया, क्योंकि पहले तो दो एग्जाम सेंटर मिनिमम फिल करवाते थे, तो अब की बार ऐसा क्या है। तो देखिए, इंडियन navy ने एक अपडेट दिया है, उस अपडेट को आपको ध्यान से देखना है। तो आप वहाँ पर आपको जाएगा कि किस राज्य का कहाँ पर आपका एग्जाम सेंटर है वो कंडक्ट कराया गया। तो टोटल इंडियन navy ने बता दिया कि हम लगभग 31 आपके एग्जाम सेंटर यहाँ पर फिक्स कर दिए गए हैं और कौन कहाँ कहाँ पड़ेगा। एक बार नीचे की तरफ अपडेट है उसको देख लेते हैं। सिंपल से आपको ज्वाइन एज पर क्लिक करना है, सैलरी जो पोस्ट है उस पर यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर नीचे की तरफ चलेंगे और सिलेक्शन प्रोसीजर में सब कुछ आपको न्यू अपडेट है वो एग्जाम अलॉटमेंट एग्जाम सेंटर से संबंधित आपको मिल जाएगा। सभी कैंडिडेट्स नीचे की तरफ चलेंगे तो ध्यान देंगे स्क्रॉल करते हुए, यहाँ पर दिखाया गया है अलोकेशन ऑफ एग्जाम सेंटर, ठीक है। तो यहाँ पर दिखाया गया कि present presently the Indian navy conduct जो भी आपका एग्जाम सेंटर है वो 31 एग्जामिनेशन सेंटर रहेंगे पूरे आपके इंडिया में। दूसरी कंडीशन में बताया गया है कि candidates are permitted to appear exam centre at once of the requirement according with the domicile certificate issued by the district level government. यानी कि आपका एग्जाम सेंटर है, 31 एग्जाम सेंटर में से आपका कौन सा एक एग्जाम सेंटर आएगा वो आपका डिपेंड करेगा कि आपका जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो कहाँ का है, ठीक है। यदि सिंपल सी बात है राजस्थान का डोमिसाइल सर्टिफिकेट है तो राजस्थान में ही आपका रहेगा, यदि हरियाणा का डोमिसाइल है तो हरियाणा में ही रहेगा, दिल्ली का डोमिसाइल है तो दिल्ली में ही रहेगा, तमिलनाडु का डोमिसाइल है तो तमिलनाडु में रहेगा और यूपी का डोमिसाइल है तो यूपी में रहेगा। अब बच्चे यहाँ पर पूछ रहे कि सर हमारा जो एग्ज़ाम सेंटर है यूपी के हम स्टूडेंट है, यूपी में रहेगा, लेकिन यूपी में रहेगा कहाँ? इसके साथ ही राजस्थान के हैं तो राजस्थान में रहेगा कहाँ और बिहार के हैं तो बिहार में रहेगा कहाँ पर। देखिए सभी कैंडिडेट्स थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एग्जाम्पल के तौर पे बताया गया कि यदि एक कैंडिडेट्स का डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो महाराष्ट्र का है, ठीक है, तो वहाँ पर उसको जो आपका एग्ज़ाम सेंटर होगा वो मुंबई में होगा, ठीक है, मुंबई और लोनावाला में, ठीक है, ये लोनावाला है जो स्थान है वहाँ पर होगा एग्जाम सेंटर। दूसरी स्थिति में सिमिलर एक कैंडिडेट्स जो भी आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट यदि हरियाणा का है तो उसका वहाँ पर कहाँ पर होगा, अम्बाला में होगा, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर फिक्स है कि यदि आपका ध्यान रखना है, सभी कैंडिडेट्स ध्यान रखेंगे अपने एग्जाम सेंटर है वो खुद ध्यान रख लेंगे कि यदि आपका, और इसके साथ ही आपका एग्जाम कब होगा इसके बारे में भी डिस्कशन करने वाले हैं, क्योंकि एग्जाम आपका जल्दी होगा, इस चीज़ को ध्यान रखना। वो कब तक होगा वो भी डेट लगभग आपकी कंफर्म आ चुकी है 2018 के अनुसार हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे कि लगभग कितने महीने के आ, कितना टाइम लगता है आपके एडमिट कार्ड आने में, एग्जाम यहाँ पर सभी के ऑनलाइन फॉर्म सबमिट होने के बाद, और कब आपका एग्जाम होता है वो आपका डिस्कशन यहाँ पर करेंगे।
तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान रखेंगे कैंडिडेट्स यदि हरि राजस्थान का है तो सिंपल सी बात है, जहाँ पर आपका एयरमैन सिलेक्शन सेंटर है वहाँ पर, या फिर सभी राज्यों में आपको पता है कि लगभग सभी राज्यों में एयरमैन सिलेक्शन सेंटर है, ठीक है, सीएसबी के। तो एयरमैन सिलेक्शन सेंटर है तो वहाँ पर क्या है, एयरफोर्स स्टेशन है। एयरफोर्स पर ही इंडियन navy क्या करती है, आपके एग्जाम कंडक्ट कराती है नाइन्टी परसेंट स्थान पर, ठीक है। और दूसरी जो तटीय इलाके होते हैं वहाँ पर तो सिंपल इंडियन navy के खुद के वहाँ पर सेंटर्स होते हैं तो वहाँ पर करा देती है। अब यदि मैं बात करूँ राजस्थान के बारे में तो राजस्थान के सभी कैंडिडेट्स का जो होगा वो जोधपुर होगा, ठीक है, सभी को पता होगा जोधपुर क्यों होगा, क्योंकि वहाँ पर आपका एयरमैन सिलेक्शन सेंटर है, यानी कि एयरफोर्स स्टेशन है। दूसरी स्थिति में हरियाणा के बारे में बात करूँ तो दिखाया गया है कि अम्बाला होगा, इसलिए दिखाया गया है क्योंकि यहाँ पर अम्बाला में आपका क्या है, एयरफोर्स स्टेशन है। यदि मैं बात करूँ आपके यूपी की तो यूपी में आपका कानपुर में एयरफोर्स स्टेशन है, एमपी में है वो मुझे ध्यान नहीं है, आप देख लेना आपके गूगल मैप फोड़ कर कि एमपी में कहाँ पर है। महाराष्ट्र में आपको यहाँ पर बताई दिए गए। यदि तमिलनाडु में की बात करूँ तो तमिलनाडु में आपका विशाखापट्टनम होगा। इसी प्रकार कर्नाटक में आपका बेलगांव के आसपास होगा। वेस्ट बंगाल की बात करूँ तो वेस्ट बंगाल में जो आपका होगा वो आपका बैरकपुर छावनी के अंतर्गत होगा, ठीक है। तो ये सारे आपके सेंटर्स हैं वो आपको अवेलेबल हो जाएंगे। कुछ के तो आपका एयरफोर्स सेंटर पर होंगे और तटीय इलाकों में वो इंडियन navy के खुद के सेंटर्स है, वो आप चेक कर लेना वहाँ पर होंगे, वो इंडियन navy में पूरा दे दिया, ठीक है। अब एग्ज़ाम के बारे में बात करें तो एग्ज़ाम आपका कब कंडक्ट होगा, देखिए पूरी वीडियो में अगले में आपके प्रूफ के साथ हम डिस्कशन करेंगे, क्योंकि वैलिड प्रूफ के साथ ही हम डिस्कशन करेंगे कि आपका लगभग एग्ज़ाम है वो आपका कब होगा, ठीक है। तो एग्ज़ाम जल्दी होगा, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है, क्योंकि जुलाई में आपका मेरिट लिस्ट है वो आएगी, तो आपको ध्यान रखना है उससे पहले इक्कीस दिन का रीमेडिकल भी चलेगा। तो मैं पूरा प्रोसीजर अगली वीडियो में बता दूंगा कि लगभग आपका एग्ज़ाम है जून में होगा या जून के लास्ट में या जून के फर्स्ट वीक में या फिर आपके जून के मिडल वीक में होगा। ये सारी कन्फर्म डेट आपको क्लियर अगली वीडियो में पता लगेगी। इसके साथ ही जो navy के तैयारी करने वाले स्टूडेंट है, एयरफोर्स की तैयारी करने वाले स्टूडेंट, ध्यान रखेंगे कि आपके टेक्स्ट बुक पर एयरफोर्स और navy यहाँ पर प्रोवाइडेड किए हैं, ऑनलाइन जाकर आप इनको दे सकते हैं। और मैं खुद कहूँगा कि यदि आप हो navy का ऑफलाइन एग्जाम देने चाहते हैं तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। और एक अभी इस पर फ़िलहाल एक ऑफ़र चल रहा है दो सौ निन्यानवे रुपये का, जिसमें आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जिस बारह हज़ार मॉक टेस्ट मिल जाएंगे और सौ प्लस कोर्स है फ्री आपको मिल जाएंगे। सारे लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप मॉक टेस्ट परचेज करना चाहते हैं जो भी डिस्क्रिप्शन में जाकर इनको परचेज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।